हेलो स्टेंट्स वैलकम टी न्यू एरा मैस क्लासिज आज हम करेंगे सोलेट मेंटरी का 1.3 एक्सराइज एंड कल के लक्षर में हमने किया था कि कॉनिक कब इलिफ्स और किस कंडिशन में हाइपर बोला बनता है और वहां से हमने लेंट ओफ एक्स एंड एक्वेशन ओफ एक् पारबोला इन जनरल थोड़ा सा बेसिक कर वादे तुमापको सबसे पहले पराबोला की वेशन वाइज कोर इस इक्वेशन वाइज कोर इस इक्वेल तो 4AX यह आपने पढ़ रखे है इलाव थास्में अग्या पर आप कैसे बनाते हो और इजन पर इसके जो वर्टक्स होत है पराबोला का ओरिजन पर बनता है कि अगर एकसिज औफ प्यार बोला अगर यहां पर कोई प्लिक लेटे हो यहां से परन्टिक्न ड्रों किजिए पी-एम यहां से पर्पेंडिक्र ट्रों करते है वाइस अक्षिज पर यहां से अगर हम देखेंगे तो पैरबोल हमारा कैसे बन रहा है एक पॉइंट का लोकस हो जाता है यह पॉइंट इस तरह से मूव करेगा कि यह जो लाइन है यह मेजर करते हैं अगो एज ओडिनेट मिन्स वाइए एकसिज अगल अलॉंग वाइए हम इसकी वाइली मेजर करते हैं और दिस इस एपसिसा अलॉंग एकसिज़ लंथ मेजर करते हैं ओके तो यहां से हमें दिख रहा है कि एक पॉइंट इस तरह से मूव करेगा कि अगर आप पी एम एंड पी अगर यह पॉइंन आपके पी बिलिए सकते हैं यह पंट आ पहां के पास इस तरह से प्रपैंदीकूर टू कि तो यहां पर पराब हो öm ने चीज कर दिया कि प्यांप मसक कि यह उखार न हमारे से यह पास इक पराबॉला बनेगा या पॉइंट पीं आपर कि बिर लोग होете अब यहाँ पर देखे, PM is a line, PM, यहाँ पर हमारे पास line है, and PM also line, तो equation of line निकाल लेते हैं यहाँ पर, अगर मैं यह लेकर चारूँ कि equation of PM, equation of line PM is ax plus by plus c equal to 0, यह हमने equation लेली, PM means इस line की, okay, and PM is a perpendicular to PM, therefore equation of PM is, क्या आज यहेगा भी, यह line देखे, इसके perpendicular कैसे निकालते हो, bx minus ay plus constant अलग होता है, equal to 0, क्योंकि इसका slope और इसका slope multiply करोगे, तो minus 1 आना चाहिए, ठीक है, इसलिए हम जो, इसका y का multiple होता हूँ, x का लेते हैं, और x का होता हूँ, y का लेते हैं, and sign change कर ले होता है, minus आना चाहिए, और constant अलग हो जाता है, okay, यहां से मारे पास, दो line की equation आ जाती है, अब हम value put करेंगे, अगर मैं इसको, इस condition में change करती हूँ, standard equation को, y square is equal to 4ax, इस तरह से हमारे standard equation होती है, ठीक है, अगर हम इसको change करेंगे, pm, यहां फिर इसको mp भी लिख सकते हैं, कैसे भी लिखेंगे, बुक में करेंगे, यहां पर यह सोचो की mp दे रखा है, तो mp भी ले सकते हो, mp square, यानि कि, किस axis बन रहा है, इस axis बन रहा है, x axis बन रहा है, ठीक है, तो यहां पर क्या आएगा मारे पास, x की यह, जो mp square, along this value, this is equal to 4a into x, x की value हम किसके long measure कर रहे है, pn के long, यहां से आजाएगा, pn, here, ax plus by plus c equal to 0, and this line, bx minus ay plus c dash equal to 0, these are two perpendicular lines, then, general equation of parabola is, parabola of general equation के आएगी, ax plus, क्योंकि यह हमारे पास axis की है, यहां पर आप compare करेंगे, तो mp, equation of axis, ax plus by plus c, under root a square plus b square, complete square, equal to, जो भी constant होगा, उसको हम के ले लेते हैं, and this is bx minus ay plus c dash, divided by under root of a square plus b square, यह equation है, general equation of parabola, याज आपको question में, ऐसे ही equation बनानी है, जो भी general equation, इकोनिक की given होगी, आपको इसमें reduce करना है, और यहां से जो k की value आएगी, k is a latest rectum, latest rectum of parabola is mode of k, यानि कि plus minus अगर k आजाते हैं, तो mode of k लेके चले, latest rectum होगे, equation of axis of parabola, क्या बनेगा यहां से, ax plus by plus c, by plus, and tangent at vertex, इसकी line क्या बनेगी, यहां पर देखिया, पराबोला का जो tangent है, वो y axis बन रही है, और इसकी question है, bx minus ay plus c dash, bx minus ay plus c dash, तो यह आपको important topics जो आपको याद रखने हैं, question में इसी तरह से आपको reduce करना है, and latest rectum find out करनी है, और इसके बाद equation of axis पूछे जाएगा, तो आप पहले equation को इस form में reduce करेंगे, उसके बाद यहाँ पर जो equation आएगी, वो आपका होगा equation of axis, और tangent पूछा जाता है, then यह जो right hand side पर जो अपके बास line की question है, this is the tangent of vertex, question first देखिये, exercise 1.3, find the latest rectum, equation of axis, tangent at vertex, and vertex of parabola, यहाँ पर parabola की, पूछे गए है, latest rectum, axis, equation axis की, जिस axis पर अब बाद बनेगा, tangent at vertex, जो भी हम आपको बताया कि किस तरह से आपको देखना है, और vertex of the parabola, यह conic equation दे रखिए, तो सबसे पहले आप प्रूब करेंगे, कि this conic equation represent a parabola, ओके, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इसको, compare करते हैं, compare with, a x square, 2 h x y, by square, 2 g x, 2 f y, plus c equal to 0, इसे आप compare करेंगे, and constant की values निगा लेंगे, a is 25, h is minus 60, तो से divide हो जाएगा, b 144, g is a minus 1, ठीक है, and f minus 29 by 2, and c equal to minus 1, parabola के लिए हम क्या प्रूब करते हैं, del not equal to 0, and a b minus s square equal to 0, यह condition अगर आ जाती है, तो हमेरे पास conic equation represent करती है parabola को, तो सबसे पहले आप del निकालेंगे, del की value होती है, a b c, plus 2 f g h, minus a f square, b g square, minus c h square, यहाँ पर आप सारी values बूट करेंगे, और यहाँ से चेक करेंगे, यहाँ आएगा not equal to 0, ओके, इसके बाद आप निकालेंगे, a b minus h square, a into b minus h square, h is minus 60, ओके, यहाँ पर solve करेंगे, यह equal to 0, ओके, इसके बाद आपको निकालना है, a b minus h square, यह आपका 0 आना चाहिए, ठीके, अगर यह दोनों condition फूल्फिल करता है, देरफोर, equation first, this equation, represent a parabola, then, equation first, represent a parabola, अब आपको इसके निकालने, axis, latest rectum, equation of axis, turning into vertex and vortex of the parabola, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा calculation करने पड़ेगी, यानि इसको एक form में reduce करना, जो अभी मैंने बताया आपको, second degree की जितने भी term है, x square, x into y, 1 into 1 is a 2 degree, and y square, जो homogeneous equation है यहाँ पर, उसको आप left hand side पर रखे, और बाकी steps, बाकी जितने भी terms है, उनका upright side पर लेके जाहिए, तो यहाँ से आप लिखेंगे, equation 1, यानि first, can be written as, हम क्या करते हैं, जो homogeneous equation बन रही है, यह जो 2 degree की है, उन terms को रखते हैं, left hand side पर, 144 y square, equal to, और जो 1, 1 degree की है, constant हैं, उनका upright side पर लेके जाहिए, 2x plus 29y plus 1, ठीक है, यहाँ पर देखें किसका square बन रहा है, 5x minus 12y, अगर हम इसका square करते है, a square, b square, and 2ab, हाँ जी, ठीक है, तो यहाँ पर यह square बन रहा है, and इधर करते हैं, 2x plus 29y plus 1, then इसको आप लेके चलेंगे, equation second, now, 5x minus 12y, this, इसमें आप lambda add कीजिए, और square, ठीक है, यह जो left hand side पर, आपने square quantity बनाई है, इसमें आपने lambda add किया, और इसको आप एक term लेके चलेंगे, इसको second, यानि कि यह a और यह b, आप ए प्लस b का square open करेंगे, तो यहाँ से आजएगा, 5x minus 12y square, a square plus b square, is a lambda square, plus 2ab, 2 lambda into 5x minus 12y, right hand side पर, जो x की term से इसको इकठा कर लेते, 5x and यहाँ से, यह जाएगा, 5 plus 2 lambda 10, 5 into 2 is a 10, x common ले लिया, ठीक है, अच्छा जी, इससे पहले आप इसकी value put करिए, देखिए, 5x minus 12y square, यहाँ पर square है, तो आप direct use नहीं करेंगे, यहाँ पर हम इसकी second equation से value यूज करते है, यहाँ पर 5x minus 12 square की value हमने निकाल रखी है, तो इस value का आप यहाँ पर यूज कीजिए, 2x plus 29y plus 1 plus lambda square plus 2 lambda into 5x minus 12y, यहाँ पर आप लिखेंगे from equation second, ओके, यहाँ से solve करते हैं इसको, x के multiple आप अलग कीजिए, x and x यहाँ से, 2 plus 10 lambda into x, 29y and एक यहाँ से आएगी term y की, यहाँ से जिका, 29 minus 24 lambda into y plus constant 1 plus lambda square, ठीके, यहाँ आजेगा constant, constant रख, ओके, नाउ, यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो, यह जो left-hand side पे हमारे पास है, 5x minus 12y plus lambda, this is a equation of line, and right-hand side पे, x का multiple है, y का multiple, यानि कि, x और y में linear equation है, therefore, हमारे पास जो आ रहे हैं, दोनों side line की equation आ रहे हैं, left and right, तो lambda हमने यहाँ पर खुद लिया है, तो यहाँ से, हम lambda की value कैसे लेके चलेंगे, choose lambda such that, lambda को में इस तरह से choose करते है, कि, जो यह equation, left-hand side पे जो line की equation है, 5x minus 12y plus lambda equal to 0, and, और आप इसको ले ले लेना, equation number third, and, जो right-hand side पे equation बन रहे है, line की, 2 plus 10 lambda into x plus 29 minus 24 lambda into y plus 1 plus lambda square, ठीक है, यह जो right-hand side पे line की equation है, and this is the left-hand side पे जो line की equation है, lambda को हमने इस तरह से choose किया है, कि, दोनो equation lines की perpendicular बन जाए, यह दोनो line perpendicular हों, equation number four ले लीजिए, अर, perpendicular, अगर perpendicular है, that means, slope of line third into slope of line fourth, is equal to minus 1, because हमने lambda इस तरह से लिया है, कि, दोनो line हमारे पास perpendicular आजए, और अगर perpendicular है, तो आप यहाँ पे slope देखी, implies that, इसका slope निकालते है, क्या होते है, minus x का multiple, into y, divide by y का multiple, यह minus minus plus बना देगा, 5 by 12, यहाँ से करेंगे, 2 plus 10 lambda, divide by, minus apply होता है, 29, 24 lambda, equal to minus 1, यहाँ मैनस में होता है, तो इस minus का हम यहाँ shift कर लेते हैं, यह minus हो जाएगा, यह plus हो जाएगा, यहाँ से solve करके, cross multiply करिए, cross multiply करिए, हम यहाँ से lambda की value, find out करनी है, और lambda की value आजाएगी, यहाँ से 1, ठीके, इसको solve करेंगे, और lambda हमारा आजाएगा, 1, ओके, और यह lambda की value हम put करेंगे, in this equation, यह equation number हमने लिया नहीं आपे, तो आप यहाँ पे put कर लेजी, equation third हमने लेजी, इसको आप star ले लेजी, यह हम star equation ले ले लेते हैं, put lambda equal to 1, in equation star, star में put करेंगे, यहाँ यहाँ put करते हम, 5x minus 12y plus 1, 5x minus 12y plus 1, square, this equal to, यहाँ से आजाएगा, 2 plus 10, 1 put करेंगे 12x, 12x, and यहाँ से 29 minus 24, आपने वहाँ पे 1 put किया है, this is a 5y, and 1 plus 1 is a 2, ठीक है, अब lambda की value आपके सही है या नहीं है, आप यहाँ से पता कर सकते हैं, यह जो line की question है, और यह line की question, दोनों perpendicular है, इसी condition से हमने लिया है, कि जो left hand side पे line होगी, पिर जो right hand side पे आप असे perpendicular होना चाहिए, तो यहाँ से आप देख सकते हैं, अगर मैं इसका, x का multiple check करतू, यह हमारा y का multiple होना चाहिए, और जो y का हो हमारा x का होना चाहिए, बस sin उल्टे होना चाहिए, समझगे, तो यहाँ पे minus है, यहाँ पे plus, देखिए 12 x 5 y, तो यह आपकी lambda की equation right है, इसके बाद आपको क्या करना है, कि यहाँ से आप ऐसे multiply divide करेंगे, ताकि हम इसको बना सके, जो अभी मैंने पीछे बताया था आपको, article में, ax plus by plus c, divide by a square plus b square, और इसका complete square, तो यह form आपको यहाँ से बनानी है, तो आप यहाँ पे कैसे divide करेंगे, both side आपको divide करना है, किस term से divide करें, अगर यहाँ पे देखिए 5 square, 5 square is 25, 12 square is 144, और इसका आपको under root लेना, यानि कि 13 आगे हैं से, तो 13, and 13, इसको आप लिखेंगे, यह आप डिरेक्ट एफ से ऐसे भी कर सकते हैं, 5 square plus 12 square, और इसका under root, ठीक है, और हम इसका कर दे, square, अगर यहाँ पे आप इसको solve करेंगे, x का multiple, y का multiple, यह होने चाहिए हैं मरे पास, तो 25, 144, इसका 13 square, और 13 square हम, right hand side पर लेते हैं, समझ में आपको कैसे ले नहीं है, जो x का multiple है, क्योंकि यहाँ पे देखिए, यह x का multiple, यह y का multiple, तो term दोनों साइड सेम ही बनेगी, जो x का multiple है, इसका square, प्लस जो y का multiple है, इसका square, अंडर root and square कर देना, ताकि हम square इसका भाहर लेज़के, मनले इसको आप लिखोगे, 5x minus 12y plus 1, divide by under root of 5 square, plus 12 square, और complete का square आना चाहिए, जो term यहाँ पे आप divide में कर रहे हो, वह यह आपको right hand side पे divide में करनी है, औके, और यहाँ पे आपको form बनानी थी, 1 by 13, square power है, 12x plus 5y plus 2, divide by under root of 13 को लिख सकते हैं, आप only 13 को, हमने एक power यहाँ पे लिए है, 13 रहा है, यहाँ पे 13 को लिखोगे, 5 square plus 12 square, इसको solve करेंगे, 169 और इसका under root लेंगे, तो 13 आ जाएगा, ओके, तो 13 को हमने इस form में लिख दिया हैं आपके, अभी हमने पढ़ा था, कि इस form में आने के बाद, इसे सबसे पहले जो article करवाया है, मैंने आपको, थोड़ा basic बताया है, यह जो constant होता है, this is the latest rectum, यह जो line की equation होती है, यह होती है, equation of axis, यानि कि जिसके पास square की term, जिस equation का square है, वो हमारी होती है, equation of axis, तो equation of axis आ जाएगा है हैं से, equation of axis, of parabola, is, 5x minus 12y, plus 1, ठीक है, latest rectum, यहाँ पर लिख देती हूँ में, latest rectum is, 1 by 13, यह जो multiple में होता है, जो भी constant रहेगा, वो होता है, latest rectum, and this equation, is a tangent at the vertex, this equation, tangent at vertex, is 5x plus 5, 12x plus 5y, plus 2 equal to 0, यह हो जाएगा आपके बस, equation of tangent, नाउ आपको vertex बिताना है, तो मैं यहाँ से थोड़ा सा रफ कर देती हूँ, और vertex का क्या मतलब होता है, यह हमने लिया, और हम standard equation की बात कर रहे है, means यह जो parabola होगा, वो origin को touch करते हुए जा रहे है, जो y-axis है, वो इसका tangent बनता है, it means, this is a vertex, यहाँ पर अगर आप देखेंगे, तो axis of parabola is a intersecting by tangent, जो इसका tangent होगा, उससे intersect कर रहे है, अब हमने दोनों की equation पता है, इस line की भी equation हमने निकाल लिये, equation of axis, this equation, equation number 5 ले लिजी, and equation of tangent, this equation, यह आपस में intersect कर रही है, वही parabola का vertex होता है, दो line की equation है, अगर आपको इनका intersecting point find out करना, that means, आपको इनको solve करके, x और y की value निकाल लिये, तो यहाँ से जो 5th equation, and this is a 6th equation, समझे, यानि कि यह line है, 5x-12y plus 1, यह इस line की equation है, 5x-12y plus 1, और जो tangent की line, यानि इस line की equation है, यह है 12x plus 5y plus 2, इन दोनो equations को solve कीजिए, x और y की value निकाल लिये, यह होता है, vertex of the parabola, और vertex पूछा जाता है, तो आपको क्या करना है, equation of axis निकालना है, और equation of tangent, एक बार मैं repeat कर देती हूँ, सबसे पहले, iconic equation दे रखी होगी, आपको यहाँ पर nature find out करना, means आपको show करना है, कि यह parabola की equation है, इसके लिए delta not equal to 0, and a b minus s square equal to 0 आना चीए, आप यह condition दोनों प्रूव करेंगे हाँ पर, मैंने डैल की value हम पर रफ कर दिये, दोनों conditions को प्रूव करेंगे, उसके बाद आप बताएंगे, कि equation first हमारे पास parabola बन रहा है, उसके बाद जो अगर parabola बनता है, तो homogenous factors को left-hand side पे रखिए, और जो linear factor है, उनका up right-hand side पे लेके जाएंगे, अब यहाँ पर तो यह direct ही बन रहा है, कि यह इसका square है, 5x minus 12y का, अगर यहाँ पर square डरेक्ट नहीं बनता है, तो वहाँ पर आपको बनाना पड़ेगा, किसीने किसी का जुरूर बनेगा यहाँ पर, तो square quantity बना लेते हैं, और यह equation number second ले लेते हैं, यानि कि हमारे square quantity की value आ जाती है, इसके बाद आपको करना है, जो भी square बन रहा है, जिस भी term का, उसमें आप lambda एड करेंगे, और a into, a plus b का square, identity apply कर देंगे, यहाँ से anti apply करेंगे, this equation, line की equation, and right hand side पर line की equation, lambda की value कैसे निकालेंगे, कि इन दोनों lines को हमने इस तरह से लिया है, कि यह आपस में perpendicular बने, अभी हमने क्या बताया था, अगर मैं p point यहाँ पर लेती हूँ, यह perpendicular, इसको meet करते हैं, यह दोनों line आपस में perpendicular होती है, ठीक है, तो इस तरह से हमने निकाला है कि, यह line इसकी perpendicular होगी, तो हमने क्या क्या है है से, दोनों के slopes की multiply, equal to minus 1 रख दी, यहाँ से हमने lambda की value निकाल ले, lambda की value वापिस यहाँ पर put करेंगे हम, left and right, दोनों side, हमारे पास एक question आजाएगी, इसके बाद आपको इस form में reduce करना है, in lines को, यानि जो x का multiple है, इसका square लोगे, plus y के multiple का square, under root लोगे, और उसका square, इसको solve करोगे तो आपको पता चल जाएगा, कि हमें किस term से दोनों side divide करना है, ऐसा यहाँ पर, क्योंकि इनके multiple same ही रहेंगे, अगर यह a है, तो यह इधर जाके b बनेगा, यह b है तो इधर जाके यह a बनेगा, ठीक है, क्योंकि आप उसने perpendicular lines है, इसलिए coefficient interchange हो जाएंगे, x का होगा y का, और y का होगा वो x का मिलेगा, ओके, इस form में reduce करने के बाद, this is the equation of axis, this is the equation of tangent, at the vertex, अगर vertex पूछा जाता है, तो हम दोनों equation को solve करेंगे, x y की value निकालेंगे, वो हो जाएगा vertex of the parabola, एंड यह जो constant आपके बास बचेगा, कुछ भी आ सकता है यहां पर, जैसे यहां पर 13 है, अगर अल्रेडी constant होता, वो भी सके साथ ही होता, तो यह constant होता है, latest rectum, ठीक है, next question देखी, show that the question, यह question देरकी कोने की, represent करेगा parabola को, also find the focus, vertex, axis and latest rectum, h is xy का मल, 2h की value होती है, h is 12, b is 16, general equation से हम compare कर रहे हैं इसको, और g की value होजेगी, minus 1, 2gx, 2fy, f की value होजेगी, यहां से 7, and c is 1, यहां से विन सारे constant की value निकार लिए, फिर हम निकालेंगे, del, abc, plus 2gh, into f, minus af square, minus bg square, minus cs square, यह values पूट करके, आप यहां पे solve करेंगे, यह आना चाहिए हमारा equal to, sorry, not equal to 0, del not equal to 0 आना चाहिए, इसके बाद हम निकालेंगे, ab minus s square, इसकी जो value, यहां से values पूट करेंगे, यह हमारा equal to 0 आना चाहिए है, तो आप यहां पे calculation कर लेना, इसके बाद हम बताएंगे, equation first, यह equation first है हमारी, equation first, represent, a parabola, ओके, इसके बाद आपको निकालना है, इसके focus vertex axis and latest rectum, उसके लिए हमें क्या करना है, जो second degree के नहीं, homogeneous terms है, उनको आप left-hand side पे रखिए, 9x square, plus 24xy, plus 16y square, और बाकी terms को सबको right-hand side पे लेके जाएंगे, 2x minus 14y minus 1, इसको आप square term में लिखिए, देखिए कि यह हमेशा perfect square बनेगा, अगर parabola का case है, तो left-hand side हमेशा perfect square बनेगी, this is 3x plus 4y square, इन terms को हम लिख सकते हैं, इसका square, and right-hand side पे 2x minus 14y minus 1, equation second ले ले लते हैं, इसके बाद हमें क्या करना है, यह जो term लिए है आपने, इसमें हमें lambda constant एड़ कर लेना है, प्लस lambda और इसका square open कर देंगे, open कैसे करना है, इस complete term को a लेके चलेंगे, और इसको हम b लेके चलेंगे, यानि कि 3x plus 4y, a square, a square plus b square, plus 2a into b, यानि कि यहीं आजाएगा, 3x plus 4y, इसके square की value हम second equation से उठाएंगे, यानि इसके square की value दे रखे है, हमने निकाल रखिए, 2x minus 14y minus 1, plus lambda square, plus 6 lambda x, plus 8 lambda y, x के multiple को अलग करिए, यानि x की terms को, 2 plus 6 lambda into x, y की terms को इक इठा करते हैं, minus 14 plus 8 lambda into y, and lambda square minus 1 is a constant, ओके, जो lambda आपने constant लिया है, यह हम इस तरह से लेंगे, कि left hand side पर यह जो line की equation है, and right hand side पर यह line की equation है, x में जो linear होती है, equation, x और y, x plus y, plus any constant, यह हमारी line की equation होती है, तो lambda इस तरह से लेंगे, कि यह दोनों line आपस में perpendicular आ जाए, ओके, चूज, lambda, such that, 3x plus 4y, plus lambda, equal to 0, equation number, third ले लिजिये, ओके, और इस को हमें लेंगे equation, star, यह जो equation हाई है, मेरी बस, and, right hand side पर क्या बन रिया, 2 plus 6 lambda, into x, plus, minus 14, plus 8 lambda, into y, plus lambda square, minus 1, equal to 0, equation 4, both these equations, are, perpendicular, कि हमने lambda, ऐसा, ऐसी value चूज किये, जिससे दोनों line, perpendicular हो जाएगी, अगर दोनों line, perpendicular है, तो यहां से हम इनके, slops की multiply करेंगे, और हो आएगा, minus 1 के equal, अब यहां पर slope निकाली, equation number 3 का, यह आजाएगा, यहां पर अब लिखेंगे, then, slope of equation 3, minus x का multiple, divided by y का multiple, minus of 2 plus 6 lambda, divided by, minus 14 plus 8 lambda, equal to minus 1 अच्छी है, ठीक है, यहां से आप lambda की value solve करेंगे, lambda की value आएगी, solve करने के बाद, इसको आप complete solve कर लें, lambda आजाएगा, यहां से 1, और इस lambda की value को, हम equation star में put करेंगे, यहांने की इस equation में put करेंगे, ठीक है, put lambda equal to 1 in equation star, star equation में put करेंगे, यहां पर देखी क्या आएगा, left hand side पर, 3x plus 4y plus 1, और complete square, ठीक है, and right hand side में put करते हैं, this is equal to 2 plus, यहां पर 1 रखना है आपको, तो यहां जाएगा 8x, 8x, and यहां से 1 रखेंगे, यहां जाएगा, minus 6y, plus, यहां पर आपको 1 रखना है, 1 minus 1 रखना है, यहांने कि यह term आजाएगे, इसको आप क्या करेंगे, 2, 4x minus 3y, अब क्या यह lambda की value आपकी right है, देखिए आपर 3 का, जो x का multiple है, यह y का होना चीए, जो y का है वो x का होना चीए, और यही हमारी आई है, जब हमने lambda की value, put करके solve किया है, ठीक है, और sin हमारा उल्टा है, यहां पर plus है, यहां पर minus है, इसका मतलब, यह दोनों line perpendicular है, चलिए जी, next हमें क्या करना है, अंडर रूट of a square plus b square, complete square equal to bx plus a y minus a y, plus c dash, और यहां पर k multiply भी रहेगा भी, shortage हो जाती है place की, यहां पर k multiply रहेगा, और आप वोन में a square plus b square, यह होती है general equation of parabola, ठीक है, तो यहां से हम इसमें change करेंगी इसको, तो इसको हम divide कर लेते हैं, कैसे पता चलेगा कि आप किस से divide करेंगी, यह equation इसके equal है, इसको में divide करती हूँ, अंडर रूट of 3 square is a 9, plus 4 square is a 16, ठीक है, और इसको आप square में लेके चल रहें, ताकि यहां square square हम भार ले सकें दोनों का, इसको solve कर लेते हैं, 9 plus 16, 25 और 25 का अंडर रूट, 5 और 5 का square is 25, means 25 आना है, तो बोट साइड हमने divide कर लिया है, 25 से, ओके, चलिए जी, आगे solve करते हैं, 3X plus 4Y plus 1, divide by अंडर रूट आफ 9 plus 16 का square equal to, अब इसको भी इस form में लेके आई है, BX minus AY plus 3 dash upon A square plus B square, अब यहां पर इसकी value कितनी है, X का multiple is a 4, and Y is a minus 3, तो इसको लिखेंगे 5 into 5, और एक 5 को मैंने यहां पर लिख लिया, और 4X minus 3Y, इस 5 को change कर दिया, यह जो 5 है, इसको मैं लिख दिया, अंडर रूट आफ 3 square, यानि कि 9 plus 16, यहां पर आप लिख सकते हैं, this is a 3 square, और इसको आप लिख सकते हैं, 4 square, यानि A square plus B square, इस form में बन जाता है हमारा, और यह हमने form बना लिए, general equation of parabola, यहां पर आप के compare कर सकते हैं, इसको आप उस form से compare करेंगे, तो यह equation आजेगी, सबसे पहले तो latest rectum देखी, latest rectum, क्या आ रहा है, यह जो constant होता है, latest rectum होता है, 2 by 5, इसके बाद, equation of axis, यह equation of axis होती हैं वही, 3x plus 4y plus 1, equal to 0, यहांनी parabola हमारा, कौन सी axis से बन रहा है, वह equation of axis, और यही जो equation होती है, this is equation of, यहांनी कि tangent at vertex, बता सकते हैं आप में हापे, tangent at vertex, यहां जाएगी, 4x minus 3y, equal to 0, ठीक है, और क्या बता सकते हैं आप यहां से, focus, vertex, focus अभी निकालते हैं, यह axis मिल गया, latest rectum मिल गया, vertex कैसे निकालेंगे, अगर मैं इन दोनों equations को solve कर लेती हूं, अगर vertex पुछा जाता है, तो यहां तक तो आपको solve करना ही करना पड़ेगा, इसके बाद यह जो equation आई है, equation of axis and equation of tangent at a vertex, इन दोनों को solve करेंगे, x और y की value निकालेंगे, यहां से आजाएगा vertex, अब हम बात करते हैं focus की, focus कैसे निकालते हैं, focus होता क्या है, जो आप parabola लेते हूं, this is a parabola, and यह हमने focus लिया, और this is a latest rectum, focus में से होके जो line जाती है, वो होती है latest rectum, और latest rectum की आपने value निकाल रखिया है, 2 by 5, ठीक है, तो अगर यहां पे मुझे यह point चाहिए, means मुझे यह बाला point चाहिए, यह हमारा focus होता है, है न, this point is a focus, यह point कैसे आएगा, इस line की, this line, and this line, इन दोनों lines की intersection से, हमें focus में लेगा, समझ गए, vertex कैसे मिलते हैं, यह जो x-axis और जो y-axis, means axis of parabola, and tangent, जो line है, at vertex जो हम बोलते हैं, tangent, equation of tangent, इन दोनों के intersecting points से हम निकालते हैं, vertex, इसी तरह से, latest rectum की जो line की equation बनेगी, और यह जो axis की equation है, इससे आपको निकालना है, focus, ठीके, तो इसकी equation तो आपके बास है, equation of axis, यह हमारे पास है, अब हमें चाहिए, latest rectum की line की equation, यह आप कैसे निकालेंगे, देखिए, यहां पर जो आपने, general equation निकाली, parabola की, इसको आप compare करेंगे, यानि यह जो form बनती है, यह बनती है, p1 square equal to 4a into p2, ध्यान से देखना, यह हमने complete लिया है, p1, p1 square, this is equal to 4a, this is latest rectum, यह तो हम बदाते हैं, अगर simple y square is equal to 4, जो standard equation होती है, पाराबोला की, इसके अंदर 4a latest rectum होता है, ठीके, in general equation में हमें यह change कर दिया, और यह जो constant होता है, यह हमारा latest rectum होता है, ओके, यह जो value है, इसको हम लेते है, p2, यहनि इसको हम अगर इससे compare करेंगे, तो p2 की value, क्या रही है यहां से, 4x minus 3y, divide by, इसको solve करेंगे, 3 square plus 4 square का under root है आएगा, 5, understand, और यहां से अगर मैं 4a को constant को compare करती हूं, then 4a is equal to 5 by, 2 by 5, implies that, यहां से आजाएगा यह, a की value आजाएगी, आप 4 से divide करेंगे इसको, ठीक है, 1 by 10, 2 से 4, cancel हो जाएगा, और 1 by, यानि एकी value आगी, 1 by 10, अब हमने क्या, यहां पर हमने क्या समझा है, कि जो latest rectum, की line की equation है, और axis की जो equation है, इसका जो intersecting point होगा, वो हमारा focus बनेगा, इसके लिए, यह line की question तो है हमारे पास, इस line की question निकालते है, यानि कि equation of latest rectum, यह कैसे आएगी, P2, this is a P2, equal to A, यही बनी न, P2 is equal to A, तो यहां से P2 की value रखी है, P2 is a 4x minus 3y, divide by 5, और A की value हमने निकाल लिए, 1 by 10, equation आजाएगी हां से, 5 to 10 is a 2, 4x minus 3y, is equal to 1 by 2, यह equation आगे है हमारे पास, latest rectum की, equation number, equation number ने डाला हमने हापे, this equation, 3x plus 4y, plus 1 equal to 0, and, 4x minus 3y, equal to 1 by 2, इन दोनों equations को solve करेंगे, और x और y की जो value आएगी, ठीक है, यह होगा हमारा focus, इसको आप solve कर लेना, तो focus निकालने के लिए, equation of latest rectum निकालने पड़ेगी, और वो निकालने ही, आप इसको compare करेंगे, p2 equal to a, यानि कि यह होती है, equation of latest rectum, p2 equal to a, a की value आप यहां से निकालेगी, compare करके, this constant is equal to 4a, और a की value आजएगी, यहां से, ओके, और इसको solve करेंगे, यह equation हमारी बस, equation of axis, and this is the equation of latest rectum, solve करेंगे, x, y की value, this is the focus of the parabola, ठीक है, तो यह आपके पास exercise 1.3, and, शायद parabola के all concept, मैंने आपे करवा दी हैं आपको, और इसमें, शायद 5 question है, तो बाकी questions के मैं, पेडियाव डाल देती हूँ, description में, आप आप हाँ से check कर लेना, और आप इसको try किजिए, and next lecture में करेंग 1.4, आप दब तक आप इसको try करू, and thank you for watching my video, बाई.